अस्सलाम अलेकुम दोस्तों मेरा नाम है समी आप देख रहा है सन किंग टेक और इस वीडियो में हमार पास मोटरोला की दोई डिवाइसे मौजूद हैं किट में मोटो वन एस 5G और मोटो जी 9 प्लस इस वीडियो में इनके कुछ मेनी स्पेक्स और केमरा फीचर भी देखेंगे और अब इनकी जो प्राइजिस हैं वो भी काफी कम हो चुकी है और इनमें जो आपको फीचर मिलते हैं वो काफी कमाल है और सबसे पहले हम बात करेंगे मोटो वन हैस 5G की Android इसमें आपको 11 मिलता है और इसमें आपको दो वेरियंट्स देखने को मिलते हैं एक चार चोंसाट और एक 618 इस वीडियो में आपको दोनों वेरियंट्स की जो प्राइज हो पता चल जाएगी और इसमें जो चिपसेट लगाया गया है वो काफी पावरफूल है इसमें आपको काफी बड़ा मिलता है और यह 6.7 इंचिस का एक IPS LCD डिस्पले है लेकिन 1080 की रेजलूशन के साथ आता है और 16 मेगापिक्सल का इसमें आपको सेल्फी केमरा मिलता है इस सेंटर पंच होल में और बेक पर ट्रिपल केमरा सेट अप दिया गया है जिसमें 48 मेगापिक्सल का में सेंसर है और यहाँ पर इल्टरा वाइट सेंसर भी दिया गया है और इसका design आप देख सकते हैं काफी उपसूरत बनाया गया है यहाँ पे fingerprint वगेरा भी शो नहीं होते हैं और खास तोर पर इसका यह जो color है यह काफी उपसूरत है Type-C का connector भी दिया गया है इसमें और 5000 mAh इसमें आपको काफी बड़ी battery भी मिल जाती है यहाँ पर आपको सबी जो basic feature हैं वो देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर आपको सबसे पहले photo और video की option दी गई है और यहाँ पर आपको wide angle की option भी मिल जाती है इसके इलावा slow mo और night mode बगेरा की option मुझूद है और video में आपको stabilization मिल जाती है और इसके बेक केमरा से आप 4K तक video record कर पाओगे क्योंकि इसमें जो chipset लगाया गया है वो भी काफ़ी powerful है और PUBG की performance की अगर बात करें तो इसमें आपको वो भी काफ़ी अची देखने को मिल जाती है लेकिन इसमें आपको 40fps की gaming मिलेगी और अगर बात की जाए इसकी price और बाकी चीज़ों की तो इस वक्त आपको kit में ये PTA approved 644 वाला variant 23,000 तक मिल जाता है और अगर आप इसका upper variant लेना चाते हैं 628 वाला तो आपको 27-28,000 तक मिलता है तो overall ये एक best device से display camera design और gaming के अवाले से और आपको budget range में भी मिल रही है काफी अची price में और ये PTA page अपरूव होते हैं लेकिन आपको shopkeeper की तरफ से जो PTA की lifetime warranty है वो भी देखने को मिल जाती है और अब हम बात करेंगे Moto G9 Plus की इसमें जो आपको variant देखने को मिलेगा kit में वो 4GB RAM और 118GB की storage वाला है और ये hybrid SIM से लोट के साथा है या आप इसमें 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 इस्तिमाल कर पाऊगी एक SIM और एक SD कार्ट और डिस्प्ले इसमें आपको बड़ा मिलता है 6.8 इंचिस का और ये 1080p resolution वाले डिस्प्ले और यहां पर आपको एक पंचोल डिस्प्ले मिल रहा है स्नैपड्रागिन 730G काफी पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर पर आता है और इसमें जा आपको जायरोस्कोप एक सेंसर है वह भी हार्डवेर बेस देखने को मिल जाता है तो आपको साइट से भी कोई मसला नहीं आएगा और इसका जो फिंगर पिंट सेंसर है वह इसकी पावर की के ओपर ही दिया गया है तो यह थे इसके कुछ में इसपे एक सबबार ही इसकी केमरा एपको अपन करने की और यहां पर सबसे पहले आपको फोटो वीडियो और मोर की ओप्शन मिलती है और उपर की साइट पर जो है काफी सारे फीचर दिये गए है जिसमें वीडियो इस्टेप्लाइजिशन भी मुझूद है और यहां पर जो जिपसेट है वो काफी पावरफुल दिया गया है तो अब भी पीटी अप्रूफ डिवाइस है आज की वीडियो आपको किसी लगी मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप यह मुवाइल खरीदना चाते हैं तो डिस्क्रिप्शन में इनकी शौप का एड आप वहाँ जाकर इनसे यह मुवाइल खरी सकते हैं वीडियो को मकमल देखने का बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो में अतना ही अपना ख्याल लगएगा अल्ला आपिस